नमस्कार, सिफसक्ती रेकी हीलिंग सेंटर से मैं सर्टा पारा सरी, आप सभी का अपने चनल में स्वागत करती हूँ और आज मेरे वीडियो का विशह है कि विजूलाइजेशन जब भी हम किसी विद्या को सीखते हैं, किसी इनर्जी से जुड़ते हैं तो हमें यह सिखाया जाता है, कि जितना अच्छा विजूलाइजेशन होगा, उतनी ही अच्छी आपकी हीलिंग होगी, आपका एक काम होगा आप उस इनर्जी से अच्छे से जुड़ पाएंगे काफी लोगों का प्रश्णा है, कि वो करना चाहते हैं, लेकिन वो विजूलाइजेशन नहीं कर पाते हैं, या उनसे नहीं होता है तो वो कैसे करें, जो अच्छा विजूलाइजेशन कर सकें विजूलाइजेशन हम अपने माइने से करते हैं जब हम बिल्कुल सांत होकर बढ़ते हैं अपनी इनर्जी का आफान करते हैं और तभी हम अपने दिमाग में वो चीजों को देखते हैं एक दम अच्छी तरह से सटी प्रकार से तभी हमारा विजुलाइजेशन अच्छा होता है इसके लिए एक बहुत ही आसान ट्रिक है आप लोग जब भी बैठें प्रुजुलाइजेशन करें अपने अंदर देखें बाहर की शीजों को न देखें आख बंद करें और अपने अंदर देखें आपके सीर के दो भाग हैं जैसे आपके दिमाग के दो भाग होते हैं वैसे ही आपके सीर के दो भाग हैं और बीच में एक वाइट कलर की स्कीन है उस पर बो पिश्चर चल रही है जो चीज आप देखना चाहते हैं जैसे आप चाहते हैं मेरे पास महत अच्छी कार हो या मेरा घर महत अच्छा हो तो उस चीज को उसी प्रकार से देखें जो आप अपनी जीवन में चाहते हैं और उस स्कीन पर उसको देखते रहें महसूस करते रहें अंदर से फील भी करें कि सचमुच आप उस जीवन को ही जी रहे हैं इस ट्रिक से आप अगर विजुलाइजेशन करेंगे तो आपका विजुलाइजेशन बहुत अच्छा होगा हम कुछ भी सीखते हैं जब तक हम विजुलाइजेशन और अफर्मेशन नहीं करते हैं हमारी कोई भी विज अच्छे से काम नहीं करती है इसके लिए हमें हर चीज को जो भी हमें अपनी जीवन में चाहिए उसे विजुलाइजेशन करना है और अफर्मेशन करनी है वो अच्छी तरह से हमारी पूरी होती है मेडिटेशन से और ध्यान से क्या होता है कि हम अंतर मुखी होने लगते हैं यानि कि हम अपने अंदर देखने लगते हैं हम अंदर की तरफ बहने वाली उरुजा बन जाते हो और यह जो कॉस्मिक नर्जी बहा रहे यह हमारे अंदर बहने लगती है हमें सक्तिसाली बनाने लगती है तो भीतर की तरफ जब आप नजब भुमाकर अंदर स्कीन पर मायंड की जब आप पिच्चर देखेंगे और वो चीज आपको मिलने लगती है बड़ी मैजिकल टक्नीक है इसे आप लोग करें